इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करने वाले हैं PhonePe की शेयर मार्केट ऐप का, जो आपको एक demat account free of the cost provide करता है। तो क्या ये एक्चुअल में भाई फ्री ऑफ the cost है या आपसे चार्ज लेने वाला है? क्या क्या इसकी ब्रोकरेज है, क्या क्या इसके हिडन चार्जेस है, कंपेयर करेंगे जितने भी लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर है, जैसे ज़ेरोधा हो गया, ग्रो हो गया, एंजल वन हो गया, क्या क्या ये आपको एक्स्ट्रा फीचर या बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करता है, क्या इसके साथ में आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो ये सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले देखिए, हम लोग अगर ब्रोकरेज की यहाँ पे बात करते हैं तो एक इन्वेस्टर के लिए दो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, ओपनिंग और एएमसी फीस क्या है और इक्विटी डिलीवरी के चार्जेस क्या है। अब देखिए, जो शेयर मार्केट के यहाँ पे PhonePe की ऐप है, वैसे अगर आप देखेंगे तो ये बोलता है कि भाई हम आपसे कोई भी फीस चार्ज नहीं करेंगे, सब कुछ आपको फ्री ऑफ the cost मिलेगा, यानी अकाउंट ओपनिंग फीस भी ज़ीरो है, एएमसी फीस भी ज़ीरो है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं हमारी ऐप के ऊपर या फिर ट्रेडिंग भी करना चाहते हैं तो वो भी ज़ीरो है। लेकिन देखिए, हमेशा ये एक ऑफर चलाता है और केवल उसी ऑफर के अंदर आपको एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए सब कुछ यहाँ पे ज़ीरो ऑफर करता है। तो अभी अगर मैं राइट now बात करूँ तो आप स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, अगर कोई भी बंदा यहाँ पे 31 अगस्त 2024 के पहले इनके साथ डीमेट अकाउंट ओपन कराता है तो वहाँ पे कोई भी अकाउंट ओपनिंग फ़ीस नहीं लगेगी, कोई भी एएमसी फीस नहीं लगेगी, और इंट्राडे हो गया, डिलीवरी हो गया या फ्यूचर एंड ऑप्शन हो गया, सबके ऊपर आपका ज़ीरो कॉस्ट लगने वाला है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके अंदर एक गिमिक है। एक गिमिक ये है कि अगर आप मान लीजिए अपना डीमेट अकाउंट 31 अगस्त 2024 के बाद में खोलते हो, या मान लो स्टार्टिंग के इनका जो फ्री ऑफर पीरियड था उसके अंदर आपने डीमेट अकाउंट खोल लिया, लेकिन जैसे इनका ऑफर पीरियड खत्म होगा उसके बाद में जो नॉर्मल फीस लगने वाली है वो आपको पता होनी चाहिए। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग फीस के बारे में तो वो तो आपको नहीं देनी है, लेकिन इनकी एएमसी फीस ज़रूर लगेगी। तो देखिए यहाँ पे एएमसी फीस के अंदर फर्स्ट ईयर के लिए इनका फ्री रहेगा, लेकिन सेकंड ईयर से पंद्रह रुपये पर मंथ यानी ऑलमोस्ट एक सौ अस्सी रुपये प्लस जीएसटी आपको साल का यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इक्विटी डिलीवरीज के ऊपर आपकी जो ब्रोकरेज लगने वाली है वो ट्वेंटी रुपीज़ या फिर point zero five percent order value of the order value, दोनों में से जो भी कम होगा वो लगता है। बाकी इंट्राडे करोगे तो वहाँ पे भी सेम चार्जेस है, एफ एन ओ के ऊपर सिंपली ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर के चार्जेस है। इसको अगर मैं कंपेयर करूं, जैसे कि अगर मान लो मैं ज़ीरोधा के साथ में कंपेयर करना चाहता हूं तो ज़ीरोधा आप अकाउंट ओपनिंग फीस कोई भी चार्ज नहीं लेता है, एएमसी तीन सौ रुपये लेता है, लेकिन इक्विटी डिलीवरी भाई स्टिल उसने यहाँ पे फ्री कर रखी है, आपसे कोई चार्ज नहीं लेता। इंट्राडे के twenty rupees point, point zero three percent हो गया और एफ एंड ओ के same twenty rupees पर ऑर्डर चार्ज करता है। ऐसे ही यार अगर मैं ग्रो की बात करूँ तो वो तो अकाउंट ओपनिंग एएमसी फीस बिल्कुल भी चार्ज नहीं करता है, लाइफ टाइम फ्री देता है डीमेट अकाउंट, लेकिन इक्विटी डिलीवरीज के ऊपर वही twenty rupees point zero five percent सेम जो PhonePe चार्ज करता है वही चार्ज करता है और एफ एंड ओ के ऊपर भी twenty rupees per order charge करता है, लेकिन आपकी इनिशियल कॉस्ट और एएमसी भी फीस जो है यहाँ पे बच जाती है। इसी तरह अगर मैं एंजल वन की बात करूँ तो अकाउंट ओपनिंग फीस नहीं लेता, लेकिन वो भी भाई एएमसी फीस ज़रूर यहाँ पे लेता है। बेसिकली आपसे ट्वेंटी रुपीज़ पर मंथ लेता है, यानी ऑलमोस्ट दो सौ चालीस रुपये, यानी PhonePe का सीधा सीधा डबल हो गया। बाकी इक्विटी डिलीवरीज जो स्टॉक इन्वेस्टमेंट होती है वहाँ पे कोई ब्रोकरेज नहीं है। इंट्राडे के ऊपर सेम है ट्वेंटी रुपीज़ या फिर पॉइंट जीरो थ्री परसेंट और एफ एंड ओ के ऊपर ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर के हिसाब से। तो देखो PhonePe के ऊपर शुरू शुरू में तो आपको ऐसा लगेगा कि सब कुछ फ्री ऑफ द कॉस्ट है, तो अकाउंट ओपन करने से पहले इनकी टर्म्स एंड कंडीशन जरूर पढ़ लेना कि एक बार जैसे अगर ऑफर पीरियड खत्म हो गया और अगर आप फ्री ब्रोकरेज प्लान के अंदर हो तो स्टिल आपके ये वाले चार्जेस जरूर लगने वाले हैं एएमसी फीस के साथ में। अब मैं आपको सीधा ले चलता हूँ लाइव ऐप के ऊपर, वो पूरा इंटरफेस दिखाना चाहूँगा। बहुत ही सिंपल इंटरफेस रहता है इस ऐप का। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो आपको stocks, ETF, F and O और आईपीओ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आईपीओ में अच्छी बात पता है क्या है, एसएमई आईपीओ भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यानी मेन बोर्ड आईपीओ के साथ एसएमई आईपीओ के अंदर भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा नीचे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे साइड में आपको मार्केट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसमें जो इंडाइसेस है, निफ्टी फिफ्टी हो गया, सेंसेक्स हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, और जितने भी इंडाइसेस चलते हैं मार्केट के अंदर ऑलमोस्ट सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। नीचे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको स्टॉक्स का भी मूवमेंट्स देखने को मिल जाएगा कि मार्केट में आज एक्टिव बाय द वॉल्यूम्स कौन कौन स्टॉक्स है, टॉप गेनर्स कौन है, टॉप लूजर्स कौन है, 52 वीक हाई हो गया, 52 वीक लो हो गया, तो ये सारे फिल्टर्स देखने को मिल जाएंगे। और ऑर्डर प्लेस करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। जैसे आपने किसी स्टॉक को सर्च किया, जैसे कि रिलायंस का स्टॉक हो गया, नीचे आप देखेंगे बाय सेल के ना सिंपल से ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, यानी बिगनर्स लोगों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। प्रोडक्ट टाइप में आप देख सकते हो डिलीवरी का ऑप्शन है, इंट्राडे का है, आप मार्केट ऑर्डर लगा सकते हो, लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो। एडवांस ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो जीटीटी ऑर्डर्स होता है उसका फैसिलिटी अभी राइट now आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी जस्ट स्टार्ट ही किया है इन्होंने PhonePe ने। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ज़्यादा जो एडवांस लेवल के जो फीचर्स होते हैं ना वो एटलीस्ट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी अगर आप बिगनर हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत ही स्मूथली इंटरफेस मिलने वाला है। इसके अलावा भाई आपको यहाँ पे चार्ट मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे फैक्टर एनालिसिस हो गया, फंडामेंटल हो गया, टेक्निकल्स हो गया, कोई भी न्यूज़ है, इवेंट्स है, तो ये सारी चीज़ें एक ही स्क्रीन पे देखने को मिल जाती है। भाई ये तो बात नॉर्मल हो गई जो कि आजकल हर कोई ऐप आपको प्रोवाइड करता है। इस ऐप का यूएसपी क्या है, इसके अंदर दिए गए हैं वेल्थ बास्केट। जी हाँ, अब ये वेल्थ बास्केट क्या है, जैसे आपने स्मॉल केस का नाम सुना होगा, डिट्टो उसका कॉपी जो है वेल्थ बास्केट है, जो कि PhonePe ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रखा है। तो इसके अंदर क्या होता है, बेसिकली यहाँ पे जो SEBI Registered जो रिसर्च एनालिस्ट होते हैं उनके थ्रू यहाँ पे कई सारे जो है एक तरह से पोर्टफोलियो बनाए होते हैं मल्टीपल स्टॉक्स के। जैसे आप स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं जायंट्स ऑफ इंडिया, ठीक है। अब इसमें अगर आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट देखेंगे सिर्फ हज़ार रुपये का है। रीबैलेंसिंग जो है ईयरली बेसिस पे होता है, यानी ईयरली बेस पे आपको यहाँ इनके जो एक्सपर्ट है वो आपको बताएंगे किस स्टॉक को बाय करना है, किस स्टॉक को आपको बेच देना है। तो ऐसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे जो है ना बास्केट्स देखने को मिल जाएंगे। अच्छी बात पता है क्या है, नॉर्मली क्या होता है स्मॉल केस के अंदर आपको फीस देनी पड़ती है, एक्स्ट्रा फीस देनी पड़ती है, सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट मिलने वाली है, यानी सिंपली इन सभी का आपको जो एक्सेस है वो एकदम फ्री में मिलने वाला है। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने मान लो ये स्मार्ट मोमेंटम वाले स्टॉक वो वेल्थ बास्केट यहाँ पे मैंने अगर मैंने सब्सक्राइब कर रखा है जो कि आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट मिलेगा। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि स्टॉक्स कौन-कौन से हैं, रीबैलेंसिंग के अंदर कौन-कौन से स्टॉक्स थे, तो ये सारी चीज़ें ना आपको देखने को मिल जाती हैं। यानी जैसे स्मॉल केस काम करता है, सेम वेल्थ बास्केट काम करता है, बस फ़र्क इतना ऐसा है यहाँ पे आपसे एक भी एक्स्ट्रा पैसा वेल्थ बास्केट का नहीं लिया जाता। अब स्मॉल केस के अंदर क्या होता है, आप चाहो तो अपना ज़ीरोधा, ग्रो हो गया, एंजल वन, किसी का भी डीमैट अकाउंट कनेक्ट करा सकते हो। लेकिन यहाँ पे स्पेशली ये जो वेल्थ बास्केट है ना, ये केवल भाई PhonePe app के लिए ही बना है। तो मोस्टली यहाँ पे अगर आप जितने भी बास्केट देखेंगे सारे आपको फ्री ऑफ द कॉस्ट देखने को मिलेंगे। प्लस गाइज इनके जो म्यूचुअल फंड्स है ना वो इनकी शेयर मार्केट ऐप के ऊपर इंट्रोड्यूस नहीं किए गए, वो आपको सिंपली जो है आपका जो PhonePe का यूपीआई का ऐप होता है उस पर ही देखने को मिलने वाले हैं। मैं उस पर आपको कई बार जैसे बता चुका हूँ कि यहाँ पे आपको जो फंड्स देखने को मिलते हैं वो रेगुलर फंड्स होते हैं, ना कि डायरेक्ट फंड। तो उसके अंदर क्या होता है, अल्टीमेटली एक कमीशन होता है, एक हल्का सा कमीशन होता है जो PhonePe यहाँ पे अर्न करता है। तो मोस्टली वैसे अगर आप देखोगे, अगर मैं चाहे ग्रो की बात करूँ, ज़ीरोधा की बात करूँ, एंजल वन की बात करूँ, वहाँ पे अगर आप म्यूचुअल फंड कोई भी पिकअप करते हो तो वहाँ पे कमीशन फ्री म्यूचुअल फंड देखने को मिलते हैं। वही चीज़ PhonePe के अंदर ये कमीशन चार्ज कर रहा है, तो म्यूचुअल फंड के अंदर डेफिनेटली ये कौन से भाई, तो उसके कंपेयर में आप दूसरी ऐप को यहाँ पे प्रेफर कर सकते हो। तो गाइस अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो अगर आप PhonePe के बहुत ही पुराने यहाँ पे लॉयल कस्टमर है तो डेफिनेटली आप Share.Market को एक बार ट्राई कर सकते हो। बाकी मुझे इसकी प्राइसिंग इतनी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव नहीं लगी अगर मैं अदर लीडिंग डिस्काउंटेड ब्रोकर के साथ में कंपैरिजन करूँ तो। अगर मुझे एक अपना एक प्राइमरी डीमैट अकाउंट चाहिए होगा तो मैं यहाँ पे PhonePe को डेफिनेटली इग्नोर करूँगा, उसकी जगह कहीं और खुलाना यहाँ पे पसंद करूँगा। लेकिन हाँ, अगर आपको एक सेकेंडरी डीमैट चाहिए सिर्फ आईपीओ पर्पस के लिए या एक फ्रेश ऑर्डर आपको पोर्टफोलियो बनाना है तो डेफिनेटली आप PhonePe को भी यहाँ पे कंसिडर वगैरह कर सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very.